हेलो फ्रेंद्स वेलकम बैक टो मैं चारा और आज का वीडियो भी है स्पेशली हमारे किड्स के लिए यानि कि आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कने जा रहे हैं कुछ ऐसे फेस वाश जो स्पेशली है पांच साल से लेके पंदरा साल के बच्चों के लिए क्यों मैं काफी टाइम से सर्च करी थी कोई ऐसा फेस वाश मिल जाए जिसका मैं यूज कर सकूँ अपनी बेटी के लिए ताकि उसका फेस अच्छी तरह से हो जाए क्योंकि जब बच्चे स्कूल जाना स्टार्ट कर देते हैं जब वो स्कूल से घर वापिस आते हैं तो आपके उ के साथ ही पूरी उनकी स्किन को कर देते थे clean पर जब उनकी एज बढ़ जाती है तो हमें जुरूरत होती है कोई ऐसा स्किन केर का पड़क जो टोटली हो सेफ तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रहे हूं ऐसे दो डिफरेंट फेस वाश जो हमारे बच्चों के लिए है तोटली सेफ सो प्लीज काईज लेट स्टार्टेड सो यह है मेरे पास ममा अर्थ फार्मिंग फेस वाश पॉर केड्स जो की कोकुनट बेस क्लिंजर है जिसमें अलोवेरा का यूज किया गया है हाइपलरजेनिक है डर्मटोलजिस टेस्टेड है सोप फ्री है टेयर फ्री है और यहां पर मेंशन है एज ग्रूप यानि जीरो से लेके टाइन एर्स तक के एज ग्रूप वाले बच्चे इस फेस वाश का यूज कर सकते हैं कॉन्टिटी काफी जाद है 120 ml है कॉन्टिटी इस तरह से यह प्लास्टिक की Transpirant bottle में है और यह transparent ही है बिलकुल फीस wash और यह पंप की फ़र्म में आता है तो कॉन्टी इसकी काफी जाद है तो काफी time चलेगा यह face wash क्योंकि यह है एक form based face wash और इसका price है 3.49 रुपीज और यहां पर देख लो specially mentioned cleanse oil and dirt gently tear free make skin soft and smooth तो टोटली सेफ है ये हमारे बच्चों की स्किन के लिए तो अब मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि इसको यूज करने से मदर्स को क्या बैनेफेट होगा अगर वो इस फॉर्म फेस वाश का करेंगे यूज पहले हम थोड़ा समने फेस पर पानी लेंगे ऐके लेलिया फिर हम इस पर ऐसे इसको शेक करेंगे अगर शेक हो गया उस पर लेंगे बस वांड़ोः गया बस इधना ड्रोःइं फिर हम ऐसे रख करेंगे फिर आई इस बिन करेंगे खोग्या? खोग्या? अगर मैंचे खो रहेंगे टेबारेंगे अगर हमारा हमारा हो गया तो हमारी स्केन में ब्यूटिफुल हो जाएगी हमारा सारा गन, सारी मैल उतर जाएगी और ठेर हमने हैंड वाश करना है वाण रॉप एंड रॉप ओके? ऐसे लेंगे हम ऐसे करेंगे सब हैंडो को हम साफ करेंगे पानी से भूइंगे यह हमारा फेस वाश हो गई इससे हमारा दाप और हमारी मैल खतम हो जाएगी तो देखा अपने मदर्स को क्या बेनफिट होने वाला है अगर उनके बच्चे इस फेस वाश का यूज करेंगे उनको मदर्स को यह बेनफिट होगा कि बच्चे इजली अपना इस फेस वाश की हेल्प के साथ अपना फेस क्लीन कर सकते हैं तो यह थी मेरी बेटी की स्किन के रूटीन स्कूल से आने के बाद वो अब अपने अप अपना फेस बड़ी अच्छी तरह से क्लीन करते हैं इसको काफी क्रेज होता है कि फेस वाश का यूज करना क्योंकि पहले मुझे काफी ज़्यादा पॉबल्म होती थी उसके फेस को क्लीन करने के रही नहीं सोसते थी काुण सा प्रड़क्त यूज करूँ कैसे क्लीन करूँ कहीं उसकी आईज में न चला जाए तो अब मुझे कोई टेंचन नहीं है वो अब अपने आप दिन में दो बार इस फेस वाश के साथ अपने फेस को कर सकती है तो ये मदर्स के लिए मेजर बैनेफिट ही हुआ कि बच्चे अब अपना फेस वाश अपने आप कर सकते हैं इस मम अच्छा अप्शन है ये अल्टिमेट फेस वाश को यूज करने के रिगान जो कि बाइनोवा कंपनी का है क्योंकि इसमें तुल्सी टर्मरीक और नीम ये तीनों ऐसे इंगेंट का यूज किया गया है जो बच्चे के कॉमप्लेक्शन को भी और ज्यादा इंप्रूव करता क्योंकि अक्सर बच्चे जब स्कूल से वापिस आते हैं उनका कॉमप्लेक्शन का फ़सा डल हो जाता है का फ़सा टैनिंग की प्रॉब्लम हो जाती है तो अच्छा option है आप ये अल्टिमेट फेस वाश तुल्सी टर्मरीक नीम का यूज कर सकते हो वैसे तो ये फेस वाश टेस्टेड नो हामफुल केमिकल्स तो 125 है इसका प्राइस तो आप इसको भी पर्चेस कर सकते हो तो इसकी स्मेल थोड़ी सी आप कह सकते हो हर्बल सी स्मेल है क्योंकि इसमें इस तरह से इंगेंट्स का यूज किया गया तो ओवरल गाइस काफी अच्छी तरह से ये फेस को प्लीन करेगा और बाद में बच्चों की स्किन भी ड्राइ नहीं हो तो फर्स्ट ऑप्चन है हमारे पास ये ममस अर्थ का फेस वाश और ये फेस वाश खास तो पर उन एज ग्रूप के लिए है जिनकी एज है जीरो से लेके टैनियर्स यानि की न्यूबॉर्ण बेबी से है अगर आपके बच्चे की एज 10 साल तक है तो आप इस ममस अर्थ के फेस वाश का यूज़ कर सकते हैं बहुत बहुत अच्छा है फेस वाश मुझे काफी टाइं से सर्च थी कोई अच्छा सा माइड़ सा फेस वाश मुझे मिल जाए जिसका मैं करूं यूज़ पर मुझे काफी time लग गया मुझे कोई ऐसा product नहीं मिल रहा था तो एक दिन मैं search मारी थी तो मुझे ये face wash मिला तो जिसको मैंने किया online ही purchase किया क्योंकि market में ये अभी available नहीं है easily तो आप भी market से जाके check कर सकते हो अगर आपको market से मिलता है तो आप वहां से purchase कर लें किसी chemist shop में भी ये available है मामा जार्थ के product अब वहां से भी पूछ सकते हो तो अगर आपको नहीं मिल रहा market से तो definitely link आपको मीचे मिल जाएगा description box में तो आप वहां से जाके कर लें purchase तो hyperallergenic है safe है totally हमारे बच्चों के लिए newborn babies के लिए भी आप use कर सकते हो और इस face wash को जब से मैंने purchase किया मुझे यह benefit हो गया कि अब Zenia जल्दी से आके जब भी स्कूल से आती है जल्दी से आके अपने face को अपने आपी clean करना हो जाती है start करते थी है क्योंकि आगे मुझे पहले बड़ी problem होती थी उसको face जब भी मुझे clean करवाना होता था मैं सूसती थी क्या मैं उसके face पे apply करूं जिसके करण उसके face का सारा dirt निकल जाए क्योंकि बच्चे जब school जाना start कर देते है तो जब वो school से वापिस आते हैं तो काफी स्वेटिंग की problem होती है जिसके करण उनकी जो skin है काफी ज़दा होती है dirty तो best option है यह आप ममा जर्द का face wash करने पर चेज और बच्चे खुद इसका use कर सकते हैं क्योंकि यह totally safe है कोई eyes में irritation की problem नहीं होती तो आप इस face wash का use कर सकते हो तो अगर आपके बच्चों की age 10 plus है यानि 10 साल से लेके 15 साल तक आपके बच्चों की age है तो आपको कौन से face wash का use करना चाहिए तो उसके लिए आपके लिए आपके लिए अच्छा option है बाइन 13 years में भी होना start हो जाती है उस problem को भी करेगा दूर कि जब बच्चे स्कूल से आते हैं sweat की problem इतनी जादा होती है उसका reason यह होता है कि बाद में वो अपने face को जब अच्छे से clean नहीं करते तो उनको भी pimple acne जैसी problem होना start हो जाती है तो अच्छा option 10 years से लेके 15 या 16 years तक आप यह bynova की mean tulsi turmeric face wash का use कर सकते हैं skin को बिल्कुल भी बाद में dry नहीं करती है और totally safe है हमारे बच्चों के लिए So overall guys यह था मेरा आज का video इन दो different face wash के ओपर जो specially है हमारे kids के लिए and I hope मैंने mostly problem solve कर दियोगी momies की जो हमेशा search करती रहती है कि हमें अपने बच्चों के लिए कौन से face wash का use करना चाहिए अगर आपके बच्चों की 8-5 साल से लेके 15 साल तक है तो आपको अपने बच्चों के लिए कौन से shampoo का use करना चाहिए कौन से oil का use करना चाहिए और कौन से conditioner का करना चाहिए use तो यह share करूंगी मैं अपनी next video में तो अगर आप चाहते हो कि हमारा next video ना miss हो तो आप जल्दिक स जा के खरे मेरे चैनल को सब्सक्राइब और ये था मेरे अचका ओवरल वीडियो और यह था मेरा आजगा अजुका ओवरल वीडियो होफ करे एड दिस वीडियो दिल्दि प्लीजस लोर्दन का एं वाइघ ना फोगे व्रोंड ना परक्ड्द था ङ्रóg तो यह तो ने तो